Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ top ten most important questions from HP GK। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपके टेन में से कितने क्वेश्चन सही हैं और कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि इन क्वेश्चंस के बारे में आपको पहले पता था या नहीं था। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कांगड़ा किला जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है कांगड़ा किला? नगरकोट, भीमकोट, ए और बी दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ए और बी दोनों। कांगड़ा जो किला है उसको नगरकोट के नाम से और भीमकोट भीमकोट के नाम से दोनों से जाना जाता है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया हो। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। स्पीति घाटी का अंतिम गांव कौन सा है? स्पीति घाटी का अंतिम गांव कौन सा है? लोसर, सलोह, गमूर, इनमें से कोई नहीं। लोसर, सलोह, सलोह, गमूर और इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है लोसर। जो लोसर है वो लाहौल जो लाहौल स्पीति घाटी जो है उसका अंतिम गांव है, जो कि चीन और भारत की सीमा पे है, सीमा के समीप बसा हुआ है और ये लाहौल स्पीति घाटी का अंतिम गांव है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निरमंड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है निरमंड? ऊना, सिरमौर, मंडी या कुल्लू? ऊना, सिरमौर, मंडी या कुल्लू? तो इसका करेक्ट आंसर करेक्ट आंसर है कुल्लू। जो निरमंड है वो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भुंतर हवाई अड्डा किस जिले में है? यानी कि जो भुंतर हवाई अड्डा है ना वो किस जिले में है? कांगड़ा, सोलन, शिमला या कुल्लू? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कुल्लू। भुंतर जो हवाई अड्डा है वो कुल्लू जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भारतीय पोषण भारतीय पोषण गान किस लेखक द्वारा लिखा गया? भारतीय पोषण गान किस लेखक द्वारा लिखा गया? शंकर महादेवन, विशाल खुराना, एहसान नूरानी और प्रसून जोशी। एक बार फिर से देख लेते हैं, भारतीय पोषण गान किस लेखक द्वारा लिखा गया है? शंकर महादेवन, विशाल खुराना, एहसान नूरानी और प्रसून जोशी। तो इसका करेक्ट आंसर है प्रसून प्रसून जोशी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। किस देश की जन्म दर सत्तर वर्ष पहले इसकी स्थापना से लेकर घटकर सबसे कम हो गई है? मतलब किस देश की जन्म जन्म दर सत्तर वर्ष पहले इसकी स्थापना से लेकर घटकर सबसे कम हो चुकी है? कि ऐसा कौन सा देश है जिसकी जो जन्म दर है वो कम हो चुकी है, बहुत ज़्यादा, मतलब सबसे कम हो चुकी है? ब्राज़ील, चीन, अमेरिका या भारत? किस देश की जन्म दर सत्तर वर्ष पहले इसकी स्थापना से लेकर घटकर सबसे कम रह गई है? ब्राज़ील, चीन, अमेरिका या भारत? तो करेक्ट आंसर है चीन। चीन की जो जन्म दर है वो बहुत कम हो चुकी है, सबसे कम हो चुकी है अब उसकी जन्म दर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। किस तिथि को पूरे देश मतलब पूरे भारतवर्ष में सशक्त बल वृद्धि दिवस मनाया जाता है? किस तिथि को पूरे भारतवर्ष में सशक्त बल वृद्धि दिवस मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी, बारह जनवरी, तेरह जनवरी और चौदह जनवरी। कौन से जनवरी को मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है चौदह जनवरी को सशक्त बल वृद्धि दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चौदह जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रत्येक वर्ष विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस? दो जनवरी, तीन जनवरी, चार जनवरी या पाँच जनवरी? करेक्ट आंसर इज चार जनवरी, यानी फोर्थ जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का चालू लेखा वर्ष क्या है? चालू लेखा वर्ष मतलब कि जैसे एक वर्ष होता है ना, ख़त्म हो जाता है, तो कुछ होता है इकतीस, एक अप्रैल से स्टार्ट हो जाता है। तो जो आरबीआई का है वो कब से कब तक होता है? अप्रैल से मार्च, जुलाई से जून, जनवरी से दिसंबर, मई से अप्रैल। आप कमेंट सेक्शन में आंसर अपना दे सकते हो। तो इसका करेक्ट आंसर है जुलाई और जून। जुलाई और जून इसका चालू लेखा वर्ष है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहले सुरक्षा किस प्रमुख तकनीकी कंपनी का इंटरनेट सुरक्षा अभियान है? फेसबुक, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या एप्पल?
फेसबुक, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या Apple. Correct answer is Google. Google का जो इंटरनेट सुरक्षा अभियान है वो है पहले सुरक्षा, ये जो है गूगल ने चलाया था अभियान। ठीक है, लास्ट जो क्वेश्चन है, जो होमवर्क एज है होमवर्क है, उसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजना है। तो क्वेश्चन है, भारत में
भारत में कौन सी मेट्रो रेल सेवा देश में सबसे बड़ी ऑपरेशनल मेट्रो नेटवर्क बन गई है? तो ऑप्शन है एक है Delhi metro, Kochi metro, Hyderabad metro और चेन्नई मेट्रो। तो इसका करेक्ट आंसर जो भी होगा वो आपने मुझे कर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। बाकी कल आने वाली वीडियो में मैं इसका सबसे पहले आंसर दूंगी और जिसका कमेंट सेक्शन में आंसर आएगा उसका नाम भी मैं वीडियो में लूँगी। आई होप वीडियो यूजफुल लगी होंगी। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।